हाथ नमस्कार प्यारे साथियों, डीजे सर क्लासेज के ओनलाइन प्लेटफर्म पर आपका स्वागत है विननदने प्यारे साथियों कि हम बात कर रहें थे हैं रहा समय अ yar stakeholders के नसे लिए कुछ पड़ लिया था चारों वेदों-पारे context क्या जानकारी मिलती यह उर्यो काहां से आये और-व्रयों निवास के ता यह जानकारी प्राप्त कर ली थी आरयों की भासा कुंछ ठी आरयों की भासा संस्कृत ठी ये जनकारी परक्त पे लिए उसके बाद हमने कुछ आस्रमों के बारे में देखा था ब्रह्म कि देखिए यहां से वेद त्रही किसे करते हैं अर्थार्त वेद त्रही के बारे में पढ़ाता कि तीन वेद अर्था तीन वेद क्या कहलाते हैं यह वेद त्रही कहलाते हैं और वेद त्रही कौन-कौन से वेद कहलाते हैं अर्थार्त यहां से अथर वेद को हटा दिया जात सबसे बाद में रशना किसकी हुई अथर्वेद किसकी हुई इसकी हुई वही सबसे बाद में रशना अथर्वेद की होती है स्थ वह प्रतम रशना य हो सबसे बाद में 409 653 इसकी बात करें तो किसकी की गणणा के आदार पर शूरूति यानि सुनना अर्थात वेदों को सुनकर बोलकर एक पीड़े से दूसरी पीड़े में क्या किया जाए हस्तानांतृत किया जाए या हस्तानतृत किया जाए तो उसे क्या कहा गया वेदों को शूरूति कहा गया वही ऐसी को शूरूति कहा गया सूरूति अर्थात व एक वेक्तिक की द्वारा बोला गया दूसरी को द्वारा सुना गया तो धीरे धीरे याद होता चला गया तो इस कारण से मनु ब्राह्मन गरंत की बात करें ब्राह्मन गरंतों की बारे में का जाता है कि वेदों को सही या व्याख्यात्मक रूप से या विश्यस व्याख्या क की गई एक चीजिक गई यह एक वन में लिखे गए ग्रं जाते हैं अच्छा अश्रम लिखे गए और वान परस्त आस्रम के समय और यह आस्रम किते बताए तो मैंने चार बताए तो को ये आपको उनसे र है ब्रहतार्य ग्रस्ट और वानप्रस्ट सन्यास चार आस्रम थे उपनीशक्षा कि बात करें उपनीशहत का मतलब होता है उप यानि पास या शमीव में मतलब ध्यान- Rank जानफुर्वक और इसका सद का मतलब होता है बैठना अर्थात्त गुरू के शमियव ध्यानपूर्वक या एकागर्चीत होकर बैठना इसका यह अर्थ लिया जाता है उपनिश्द निश्द कि T 108 कितने माने टोटल 108 माने गया है 108 में बात करें वेदांत के साथ बात करें यहां पर उपनिशद जो प्रमुकों निशद है उनकी 12 मानेकित हिसकी उपनिशाद होगी जिसमें से कौन-कौन से इस के इनकट प्रश्न मुंड़क मांडुक के वे सुरेता और व्रधा और चंदो और तेत्रिये और कोशिति की यह सामिल किये जाते हैं कोश्नी सत्रिया जाये में जिसके ऊपर संक्राचारह के द्वारा बाससे लिखता गया था यहां पर वे ऐ emerge की बात करें तो वे दांग हमने देख रहे थे ज्यूक हम ने प्रकार से भी यह पर्साथियों कि एड़े ली जिख्र किया सबाया घरोता जाए क्या संपूर्ण वेद को एक पुरुष मान लिया जाए तो उस पुरुष के कौन-कौन से भाग अर्थार्थ वेदांगों को भाग बताया गया बोडी पार्ट से बताया गया किसके एक वेद को पुरुष मान लिया जाए तो निरुक्त को कान कहा गया तो क्या कहा गया भी न मुख का गया कल्प को हाथ का गया हाथ का गया चंद को पेर का गया यह इस प्रकार से क्या द्यानकारी मिलती है हमें यह जानकारी मिलती है किसके वेदों के बारे में किसके जानकारी मिलती है वही वेदों के या वेदांगों के बारे में ठीक है तो यह कितने हैं वेदांग कि इतने होते हैं वेख्रदांग है है इतने विगदांग छे वेदांग है कितने वहीं और 6 किस परकार से यह आपने पूरा देख लिए आए अध्यायग्राम कर दो अब इसी चर्चा को आगे बढ़ते पैर दोस्तों और आगे बढ़ाने के लिए क्या करते हैं हम जो बात करने जा रहे हैं हम जो बात करने जा रहे हैं किसकी पैर दोस्तों अब देखी का उपवेद किसकी बात करने जा रहे हैं उपवेद अर्थात वेद और उपवेद एक त रिगवेद और उसका उपवेद की बात करने जा रहे हैं तो यहां पर रिगवेद रिगवेद की बात करें रिगवेद और रिगवेद का उपवेद जो है वह हो जाएगा आयूर्वेद कौन सा हो जाएगा आयूर्वेद का उपवेद कौन सा मना गया भी आयूर्वेद इसक दोस्तों यजूरवेद। चाहिए सब्सक्राइब अब बात करें साम वेद का घंदर साम वेद का गंदर वेद किसका साम वेद का जो उपवेद माना गया है वो माना गया गंदर वेद गंधर गंदर वेद कौन सा मना गया भी गंदर वेद अब बात करें तो कौन सा अथर वेद कौन सा अथर वेद अथर वेद अथर वेद अथर वेद अथर वेद का जो उपवेद माना गया है वो शिल्प वेद कौन सा माना गया है इस प्रकार से अर्थात आप से प्रेस्ट पूछ लिया जाए निम्र में से सुमिलित नहीं है क्या निम्र में से सुमिलित नहीं है या कोई सब प्रश्न बना दिया जाए यहां पर प्राश्न बना दिया जाए कि निम्र में से सम्मिलित नहीं कि का भई यहां पर कि चलिए कि निम्र में से और शम्मेलित नहीं है नहीं जो मोने और जाएगा और आ जाएगा ताप जवाब दे दोगी यहाँ पर पहला आजाएगा आपका एला ऑप्ष्ण क्या हो जाएगा भी यहां पर देखिए गा जो पहला होजाएगा वोगा फ़स्ट ओप्ष्ट आजाएगा रिगवेद रिग वेद और रिगवेद का कौन सा भई एक तरफ लिग देते हम आईरवेद आईरवेद ठीक है दूसरी तरफ दूसरा क्यूशन दूसरा ओप्शन नमबर दो हो जाएगा कौन सा यहां पर यजूरवेद यह जूरवेद कौन सा यह जूरवेद का कौन सा हो जाएगा धनुरवेद ठीक है अब कंडिशन क्या हो जाएगा तीसरा तीसरा जो अप्शन हो जाएगा सामवेद शामवेद और शामवेद हम सामवेद और शामवेद का कौन सा भई कि सामवेद का हम बात कर देते हैं तो हम बात कर दे हैं क्या लिख देते हैं कोशी तकी कोशी तकी यह लिख दिया अब बात करते हैं यहां पर चोथा अप्शन हो जाएगा अथरवेद कौन सा अथरवेद अथरवेद का हो जाएगा सिल्पवेद क्या सिल्पवेद क्या हो जा और निम्नमे से सुमिलत नहीं हैं तो कौन सा सुमिलत नहीं होगा भई यहां पर आंसर आपको देना होगा भई सबसे यहां पर आंसर क्या हो जाएगा आपका यह वाला आंसर सही हो जाएगा अर्थार्थ आप देख रहें प्यार दोस्तों यह वाला आंसर सही हो जाएगा या और अर्थारवेद का सिल्पवेद है ठीक है पर दोस्तों इस प्रकार से आपसे प्रश्नित उचा जा सकता है और आपको सही जवाब देना पड़ेगा जवाब समझ में आ गया पर सातियों अब आगे बात करते हैं तो यह जानकारी आपको हो जाने चीए नेक्स्ट जो बात क उपनिस्द से लिया गया है क्या यहां पर बात कर रहे हैं वी सट्य में जयते हैं सट्य में जयते किसे लिया गया है मुंद को उपनिशत से मुंद को कुपनिस्द कहां से लिया गया है भी सप्ते में उजयत है यह कहां से लिया गया है लोगपाल का आदर्स वाकिये इशोपनिशत से लिया गया है किस से लिया गया भी जो लोगपाल का आदर्स वाकिये है किसका पेर दूस्तों लोगपाल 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 का आदर्स वाक्य आदर्स वाक्य आदर्स वाक्य कहां से लिया गया है लोगपाल का आदर्स वाक्य और आदर्स वाक्य कहां से लिया गया भी इशोप निशद से कहां से लिया गया है इशोप निशद से कहां से लिया गया है इशोप निशद से लिया ग निशद से लिया गया है लिया गया है कहां से लिया गया है इशोप निशद से लिया गया है आदर स्वाग के जो है किसका लोगपाल का आदर स्वाग के कहां से लिया गया है इशोप निशद से लिया गया है ठीक है याद रहे जाएगा इसका लोगपाल का आदर्श वात की क्या है मा गधर्रे कश्य विद्धनम ये किसका लोगपाल का आदर्श वाक्य है मा गधर्रे मा गधर्रे मा गर्धे मा गर्धे कश्य विद्धनम मा गर्धे कश्य विद्धनम ये कहां से लिया गया है ये लिया गया है कहां से ये है लोगपाल का आदर्श वाक्य है कहां से लिकाया गया है ये इशोपनिशद से लिया गया है ये विशेश रूप से ध्यान रखना है कई बार पूछा जाता है एक्साम में तो इसोप निशद आपको लगाना होगा था क्या लगाना होगा वही इसोप निशद लगाना होगा और बाते करते हैं अब हमें जानकारी जो मिलती है पैर दोस्तों किसके बारे में जानकारी मिलती है वो जानकारी हम देखते हैं क्या अब देखे तो प्रत्वी ह प्रत्वी शुत्र में भूमी को माता माना गया है क्या माना गया है भूमी को माता वह मंत्र को क्या माना गया भी मंत्र को पुत्र के शमान माना गया है किसको माना गया है ठीक है सुरी मानाव को पुत्र के शमान माना गया है सètres क्या लिख है प्रत्वी शुक्त में कहां पर पिर दोस्तों रट इसुप तुमें इस वही प्रट्वी शुक्त में प्रत्वी में प्रतों प्रत्वी को प्रत्वी को माता माना गया है और और मानव को उत्र माना गया है माना गया है क्या माना गया है प्रत्वी को माता माना गया है कहां पर प्रत्वी शुक्त में प्रत्वी को माता कहा गया है या बात करते प्रत्वी की जगह भूमी भी आ सकता है आपका प्रत्वी शुक्त में यहां पर भूमी भी आ सकता है आपका ठीक है भूमी आ जाए ठीक ह यह प्रत्वी को क्या गया है माता का गया है प्रत्वी शुक्त में और किसको मानव कुष का उत्र माना गया है क्या माना गया है यह इसे शुरूप से ध्यान टिकना यहाँ पर वेदों में का जाता है कुल 31 नदियों का उल्लेक मिलता है कितने नदियों का उल्लेक मिलता है वे एदों में कुल 31 नदियों का उलेक किया गया है या गया है जिसमें से बात करें कहा जाता है कि जिसमें से 25 नदियों का उलेक तो कहां पर किया गया है आपके रिगवेद में ही किया गया है 25 नदियों का उलेक का किया गया है रिग वेद में किया गया है तरों किया गया है। 25 नदियों का उलेख तो जिसमें से तोटल वैदों में कितनी नदियों का उलेख किया गया है। यह 31 नदियों का उलेगा है जिशमें से मानें तो कितनी लगवाग 25 नदियों का उलेग किया गया यह विशेश रूप से ध्यान रखनी है क्या क्या देखा हमने सत्यमेव जयते मन कहां से लिखेया गया है तो कहां से लिखेया गया है तो भारत का अधर्सवाग के कह सकते आप सत्यमेव जयते जो मुड़ को अपनिशद से लिखेया गया है और लोकपाल का अधर्सवाग के वो कहां से इसोपनिशद से लिखेया गया और इसका मानव मानव को उसका पूत्र की आगया मानव को उसका पूत्र कीया गया जिसमें से 25 इत्य ञवेड सबसे महतफपून नदी शिंदु को माना गया है किस inquiry है कि漏 सबसे महतफपून है सबसे एसरे महत्व नदी कि सबसे महत्व फून नदी ऑ नदी उसको माना गया है सिन्दू को किसको माना गया है वही सभी नदियों की जन्नी या नदीतमा किसको का गया है सरस्वती को कहा गया है सरस्वती को कहा गया है ठीक है याद रहे जाएगा सरस्वती नदी को कहा गया है दूसरी सबसे प्रमुग नदी है जो सरस्वती है यह सभी समस्त नदियों की जन्नी कहा गया है क्या दूसरी सभसे महत्व पून नदी सरस्वत्ती है सरस्वती है कौन सी अवी सरस्वती है ठीक है और सरस्वती को क्या सरस्वती नदी को सरस्वती नदी को समास्त समास्त नदियों की नदियों कि जननी कहा जाता है क्या कहा जाता है सभी नदियों के जननी कहा जाता है किसको कहा जाता है सरस्वति को सभी नदियों की जननी कहा जाता है यह विश्य इस लोग से आपको ध्यान रखना है सबसे मातपून नजी किसमाना जाता है अब बाद कहा जाता है अग। है नेक्ष बाते घरतें अचेले दैक्ड मेरी तो यहां पर कि parlस्रोलीक की जाता है की इस समय आरो की सरमुह सब्सब्से प्रमुक जाती भरत थी कूंची इती भ consecut है कर दो कि सबसे प्रमुख जाती देखें और कि किसकी और कि आरयों कि सबसे घाद की सबसे प्रमुख%. भरत थी और भरत के बारे में का जाता है इसी के आधार पर संपूर देश का नाम भारत रखा गया इसी के आधार पर इसी इसी आधार पर शंपूर देश का नाम भारत रखा गया भारत रखा गया अर्थात भारत देश का नाम इस जाती के नाम पर भारत रखा गया ठीक है और बात करें भारत जाती का एक राजा हुआ जिसका नाम तो सुदास क्या भारत रखा इसका एक जन्जाती कभीला था या माने इस भर इस भरत जन्जाती का एक राजा था जिसका नाम तो सुदास कौन चाहिए इस इस भरत आजाती का एक राजा था शुदास कौन भई एक राजा था कौन सुदास सुदास इस भरत जाती का एक हुआ कौन सुधास और सुधास के कहा जाता कि सुधास और इस सुधास को कहा जाता सुधास मूलत कौनचा त्रिट्चु वन्स का था त्रिट्चु वन्स का था त्रिट्चु वन्स का था इसका वन्स कौनचा उत्ता था इसका वन्स सुधास का जो वन्स था इसका वन्स कौन यहां पर दोस्तो इन भरत राजा सुदास के एक पुरोईट थे विश्वामत्र कौनते वही विश्वामित्र इनको पद से हटा कर पुरोहित के रूप में महरसी वशिष्ट को नियुक्त कर दिया जाता है तो कहा जाता कि विश्वामित्र नाराज हो जाते हैं और यह एक दस राजाओं का शंग बनाते हैं क्या बनाते हैं दस राजाओं का शंग बनाते हैं और दस राजाओं का शंग बनाते हैं तो कहा जाता है कि इनके बीच में दस राजाओं और सुदास के बीच में एक युद्ध होता है जिसे कहा जाता है दस राग्य युद्ध होता है जिसमें राजा सुदास जीत जाता है औ राजित हो जाता है यह जानकारी भी हमें यहां से मिलती है और जह यूद्ध लड़ा जाता है दस राग्ये यूद्ध कौन सा फैर दोस्तों 10 राग्ये तो यूद्ध 10 राग्ये दस राग्य जुद यो लड़ा जाता है पहर दोस्तों ये रावी नदी किसके नदी के तत पर रावी नदी के तत पर लड़ा गया था किसके बीच एक तो शुदास किसके बीच शुदास और सुदास वर्सेज दस राजा कितने राजा दस राजा कितने राजा दस राजाओं का राजाओं का शंग जो किसने बनाया था विश्वा मित्र ने बनाया था विश्वा मित्र ने बनाया था किसने बनाया था विश्वा म मित्र द्वारा बनाया गया था यह विश्वा मित्र के द्वारा बनाया गया था ठीक है याद रहे जाएगा जिसमें विजेई कौन होता है इसमें इसमें विजेई होता है कौन राजा सुदास विजेई हो जाता है ठीक है पहले दोस्तों यह दस रागी युद इसी भरत जात के द्वारा या दस राजाओं को मिलकर राजा सुदास के खिलाब युद्ध किया था विस्वामित्र के द्वारा क्यों किया गया था इनों ने अपने पुरोहित के पदपस से हटा दिया था राजा सुदास ने इसको विस्वामित्र को और किसको नियुक्त कर दिया था या प Іरो शुनि नबद्दी कौनफी परोशनी नदी रावी नदी को क्या बोलते हैं परोशणी जिसमें विजे राजा सुदास हो जाता है पह tortilla ले रहने भाट है फूछ लिया जाता है ठीक है याद रखना इसमें किया का आजाता है तो देखिए अब बात करें कि नाक्ष्ट जो बाते करते हैं आगे बढ़ते हैं आगे यहां का राजनितिक जीवन की बात करें किसका राज नितिक राज नितिक जीवन यहीं की राजनिति इस पहले क्या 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 हुआ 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 क्या हुआ सबसे पहले परिवार कोन उता था परिवार सबसे पहले पहले काई जो होती थी परिवार परिवार के बाद होती थी कुल कोन होती थी कुल के बाद ग्राम क्या होती थी ग्राम क्या होती थी ग्राम यह गाउं परिवार, परिवार के बाद कुल, अर्था कुल, और कुल के बाद क्या होता था भई, ग्राउं, क्या होता था, ग्राउं, और, ग्राउं या इसको गाउं कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, गाउं भी कर सकते हैं, यहां पर क्या होता था, गाउं, क्या होता था भई, गाउं विश विश के बाद जन जन के बाद जनपद जनपद और जनपद के बाद राष्ट क्या होता था राष्ट क्या होता था वही राष्ट या महाजनपद जिसे करते हैं क्या हुआ करता था था वही राष्ट या महाजनपद ठीक है इसको महाजनपद जदा सही रहेगा पद यह इस प्रकार से यह इकाई थी ठीक है परसासने की इकाईयां हुआ करती थी ठीक है इस तरीके से अर्था सबसे छोटा परिवार उससे बड़ा कुल उससे बड़ा गाउं क्या गाउं ये ग्राउं उससे बड़ा विस उससे बड़ा जन जन से बड़ा जन पद जन पद कि यहां पर मुख्या कोन हुआ करता था इधर बात करते हैं यहां पर मुख्या की बात करें तो परिवार का मुख्या होता था था पुलम कि यहां पर ग्रह पती क्या के लाएगा परिवार का तो ग्रह पती क्या के लाएगा ग्रह पती क्या के लाएगा ग्रह पती और कुल का क्या के लाएगा क्या क्या के लाएगा क्या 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 क ग्रामेनी क्या कर लाएगा ग्रामेनी क्या कर लाएगा ग्रामेनी क्या कर लाएगा विश्पति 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 करें तो जन का को क्या होता था गौत क्या होता था जन का गोब क्या होता था गो या रक्षक क्या रक्षक या राजन क्या राजन यह सब कहते हैं क्या हुआ करता था गो रक्षक राजन अब जनपत एक बहुत वढ़ी इक आए वह जा थी राजी से बढ़ी वह जाए और और जनपत काून हेटा अधि पति कौन आधित को निएफ इसे के इसकी सामाजिक जीवन की बात करें तो सामाजिक जीवन या राजनेतिक जीवन की बात करें तो यह राजनेतिक जीवन इस प्रकार से हुआ करता था वही ठीक है यह इस तरीके से राजनेतिक जीवन हुआ करता था कहां का किसका क्या पैर दोस्तों यहां पर ठीक है यह काई थी एक तरफ तो क्या देख रहे हैं यह क्या है यह क्या है तो क्या देख रहे हैं आρχा सबसे छोटा एक नंबर्चका गाऊं या गाउम्न में क्या परिवार आएगा परिवार को लाएगा के बाद कुल पुराट काहा करते थे याद रखिएगा राजा भूमी राजा भूमी का स्वामी नहीं होता था कभीला इस सरदार हुआ करते थे क्या हुआ करते थे समय राजा क्या नहीं होता था था राजा भूमी का स्वामी नहीं हुआ करता था क्या यहां पर देखें जो राजा है एक यहां पर देखिए जो राजा है यह भूमी का स्वामी नहीं उबा करता था कौन राजा राजा भूमी का स्वामी नहीं होता था भूमी को कभी लाई इसमें पहले दोस्तों भूमी को कभी लाई शर्दारों में बाटा जाता था कहां बाटा जाता था था अर्थार्थ जहां पर किस में बाटा जाता था जो भूमी है इसके रक्षक कोन वा करते थे तक बीलाई संदार किसी कभी ले से सरदार हुआ करते थे वो क्या कर लेते कर लाते थे भई भूमी के स्वामी या भूमी रक्षा कर लाते यह याद रहते हैं युद्ध का स्वामी जो है जनस से गोपता कर लाता था युद्ध का स्वामी क्या कर लाता था युद्ध का स्वामी किसका युद्ध का स्वामी युद्ध का स्वामी क्या कहलास अ matar जनत से हैं जनत से गोपता क्या राति था युद्थ मैं क्या राता था युद्र करус रूप से आपको यह चीज़ रहनार जादा रहती है और जहां से एक्जामेनर कैंवार Bruce लेता है वो कुल का रक्षक या मुख्या कौन होता है कुलप पूछ सकता है ग्राम का ग्रामिन होता है और ये भी पूछ सकता है कि किसी प्रकास से प्रशन बना कर वो पूछ सकता है ग्रामिन का रक्षक कौन होता है या राजन कहा का स्वामी होता है ये सारी चीजें पूछ सकता है औ और आपको आनी चीज आपको आनी चीज एक सामाजिक जीवन की बात करें सामाजिक जीवन यहां पर कहा जाता है अलग अलग प्रकार के हुआ करता था और सामाजिक जीवन बहुत अच्छा से ला करता था तो यहां का ना ठीक है तो यहां पर क्या देखने को मिल रहा है हमें यहां पर समाज की तरह देखा जाए तो कहा जाता है कि यह एक प्रकार से किस्वे इसके प्रकार से देखा जाए तो जिस प्रकार से राजनितिक जीवन देख रहे हैं तो परिवार का मुख्या अर्था तो परिवार से ही जीवन चल रहा है तो कहां तक जा रहा है वही सोर्ष जीवन कि सामाजी जीवन कि कि सामाजीवन कि बात करें तो वेदिक सम्यता में जो समाज है वो पित्र सत्तात्मक वुगा करता था किसमें वेदिक शब्वेता वेदिक सब्वेता में वेदिक शब्वेता में वेदिक शमाज पित्र सत्ततमक के सा था वही पित्र शत्तात्मक था अर्था जहां का जो समाज है वो कौन सा था पित्र सत्तात्मक शमाज था जहां देखा जाए तो पिता का उत्रादिकारी उसका पुत्र बनता था क्या बनता था वही उसका पुत्र बनता था या फिर किसी का उत्रादिकारी उसका पुत्र बनता था उनका सरल ता किसके बात करेंक। और खानपान के साथ था खानपान का फ्रयोग किया करते थे और यह दूग्द से खानपान सरल था बनेसार वह निर्मीट इससे डुक से निर्मीट कीसे डूक से निर्मीट जी जोगा सेवन कर तेजों का सेवन न्या ती किसका लिस्का लिया श्रानि करते थे तो वही oh उससे निर्मित चीजों का सेवन किया करते थे यहां पर मांस मचली खाने को ग्रणा करते थे क्या करते थे और क्या करते थे मांस मचली मांस मचली खाने से खाने से घ्रणा करते थे इनका सबसे महत्वण कर्द आर्थ जू एज हम्सें जो कुछ और सुम्रस हुआ तो Thai और सबसे महत्वण पूर्ण पूर्ण प्या पे पदार्थ जो हुआ करता था हूँ क्या था शूमरस कौन हुआ करता था शूमरस हुआ करता था और शूमरस यह जड़ी बूटियों से बनाया दाता था किसे बनता था यह हिमाले की जड़ी बूटियों से बनता था इसका निर्मान किसे होता था भई इसका निर्मान सूमर इसका निर्मान होता था यह हिमाले की कहां से हिमाले हिमाले की जड़ी बूटियों से कहां से जड़ी बूटियों से होता था इससे हुआ करता था भई जड़ी बूटियों से होता था से होता था इसका निर्मान कैसे किया जाता था हिमाले की जली बूटियों से प्रयोग किया जाता था अर्था यह नसिला पदार्थ नहीं था अर्था एनर्जी देने वाला पदार्थ हुआ करता था इसे अभी पेक लगा लेते हैं वह वाला पेक नहीं है यह सोमरस से भी लिटल लिटल नहीं लिया जाता वह यह क्या हुआ करता था योद में जाते समय कर आगे इस तो आराम yat एक सुम्रस यह पीला करते हैं कि कि अपना नीद आ रहे है तो चाय को फिला दो कोफी पिला दो तो ऐनर्जी आ जाया तो यह किसका प्रियूक करते थे और उससे ताज की आते थे पहले चाय तक थी नहीं चाहे तो चीन वालों ने बेज़ दी कहां पर यहां बेज़ दी और चीन से कहां इंग्लेंड चली गें इंग्लेंड से कहां रगी अपनिया आ गए ठीक है इस प्रकार से चाही तो आ गई लेकिन चाही कहां बस गई चाही हमारे दिलों में बसकी और दिलों में बसके कहां दि पहनावी की बात करें तो चार प्रकार का पहनावी की बात करें पहनावा की बात करें तो यहां पर किते प्रकार का उता था चार प्रकार का चार प्रकार का पहनावा हुआ करता था चार प्रकार का पहनावा हुआ करता था चार प्रकार का पहनावा हुआ करता था चार प्रका करें चार प्रकार के पहना वहां निवी नीवी एक तो प्रयोग निया जाता नीवी निवी श्था नीवी अर्थाति यह निचे ले बस ने वह आया वस्त्र जो है नीवी के लाया करते थे क्या करते थे वही नीचे ले वस्त्र नीचे पहने जाने वाले या कमर से नीचे पहने जाने वाले वस्त्र या कमर से नीचे वाले इससे को ढखने के लिए जो वस्त्र प्रयूग करते थे उसको क्या करते थे वही हम नीवी करते थे उस शरीर को किसको उपरी logic co उपरी सरीर को डखने के लिए को दखने के लिए पहना जाने ika dot कि लिए और अदीवास वकुरी सरीर को दखने के लिए यई जो पर्योग निक अदूसको क्या जाने वाला कौन सा वास कौन सा वास और वास क्या होता है वह वास हुआ करता था उपर से ओड़ा जाने वाला उपर से ओड़ा जाने वाला उपर से ओड़ा जाने वाला वस्त्र ओड़ा जाने वाला वस्त्र केसा उपर से ओड़ा जाने वाला वस्त्र जैसे साल शाल अपन उ या फिर अपर से ओड़े जाने वाले वस्तर है या फिर दूपर या उपर से ओड़े जाने वाले वस्तर थे ठीक आत्का क्या हूँ था अर्था ये एक प्रकार का श्वेटर के समान श्वड़ को न पितर वहां हुआ करता था ऐक प्रकार का यिदे तो यह इसका पहिंगा चेटा था की सर्धियों से बचने के लिए पहना जाता था उसको अदका करते थे तो यह इसका पहना हो जाता है समाजिक प्रियोग किया करते थे एनर्जी के लिए यह किसका प्रियोग किया करते थे सोम्रस का प्रियोग किया करते थे इसी प्रकार से कहा जाता है रिगवेट में धनीवर्ग के लोग इसे प्रकार के वस्त्रधारन करते थे जिने छोम कहा जाता है क्या कहा जाता था ठीक है यह सारी है उसको क्या करते थे हुश्णी है पगड़ी को क्या करते थे उश्णी पर यह इस पूशा इसी के साथ इपहरो दोस्तो लिये के इतुन मिलते हैं थ到 my order दोस्तो और ऑव कि जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आफिजाएं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और चेनल को share करना भिलकुल नहीं बो लें ठीक है वीडियो को जतना हो सके share कीजिये पार दोस्तोब मिलतै है नैक्स्क्लास में जौ्स और जजवे और चुने के साथ बने रहे के डीजेसर क्लासेज के ऑनलाइन प्लेटफर्म के साथ धन्यवाद प्यार जुस्तुन नमस्कार